Hello Everyone, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम लोग पीएसटी टेक्नोलॉजी के MCQ questions की प्रिपरेशन करेंगे। ये हमारा पार्ट टू है। इससे पहले मैं एक पार्ट वन बना चुकी हूँ जिसमें मैंने आपको टेन क्वेश्चंस की प्रिपरेशन कराई थी रिलेटेड टू basicstitching. तो आप वो जाकर देख लें और उसके बाद ये वाली कंटिन्यू करें। उसमें भी मैंने आपको स्टार्टिंग के फाइव क्वेश्चंस में पिक्चर्स की मदद से समझाए थे। देन फाइव क्वेश्चंस मैंने आपको जो विदाउट पिक्चर्स होते हैं वो क्वेश्चंस कराए थे। इसी प्रकार मैं अपनी इस वीडियो में भी कराऊंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि हमारी इंस्ट्रक्शंस क्या हैं। तो हमारी इंस्ट्रक्शंस हैं, हमें क्वेश्चन रीडिंग करने के लिए थर्टी सेकेंड्स मिलेंगी। आपका इसमें टाइम जो है साइड बाय साइड चलता रहेगा, क्लॉक जो है वो साइड बाय साइड चलती रहेगी। फिर उसमें आपको वन मिनट आपको देखना है कि आपका आंसर क्या है, आपको सोचने का टाइम मिलेगा कि आपका आंसर क्या है। देन उसके बाद थर्टी सेकेंड बाद आपका जो आंसर है वो आपको शो होगा कि इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। रेड कलर में हाईलाइटेड वर्ड जो होगा वही आपका एग्जैक्ट आंसर है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में भी मेरे टेन क्वेश्चंस हैं, जिसमें स्टार्टिंग के फाइव क्वेश्चंस मैं आपको पिक्चर्स की मदद से एक्सप्लेन करूंगी। मतलब आपको एक पिक्चर मिलेगी, उस पिक्चर को आपको देखना है एंड देन समझना है कि उस पिक्चर में क्या पूछा गया है और क्या इसका हमारा एग्जैक्ट आंसर होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, what is the name of corner. ये पिक्चर आपको दी गई है, इसमें जहाँ पर आप देख रहे हैं एक पिन लगी हुई है, तो उस एरिया को बताना है कि ये एरिया क्या है। इसके ऑप्शंस हैं ओवरलैपिंग कॉर्नर, यानी कि ये ओवरलैपिंग कॉर्नर है जिसमें एक ही ऊपर एक जो रखा जाता है वो वाला, metering with flat tape, metering with bending, metering with bias facing. तो फ्लैट टेप है ये मीटरिंग में, या बैंडिंग है या ये बायस फेसिंग है। तो आपको बताना है इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। आपके पास वन मिनट है। So your time starts now.
Time is up. Now your correct answer is metering with flat tape. इसमें आप देख रहे हैं कि एक फ्लैट टेप है जो लगा रही, लग, लगी जा रही है कॉर्नर में, तो इसका एग्जैक्ट आंसर है metering with flat tape. So next question आता है हमारा, what is the name of corner. आप देख रहे हैं एक फैब्रिक है, तो इसमें बताना है कि इस कॉर्नर को क्या बोलते हैं। वही सेम ऑप्शंस हैं, overlapping corner, metering with flat tape, metering with bending, metering with bias facing. So आप पिक्चर को अच्छे से देख लें और समझ लें कि इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा। आपको वन मिनट मिलेंगी आंसर सोचने के लिए। So your time starts now. Time is up. देखते हैं इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। ओवरलैपिंग कॉर्नर, ये हमारा ओवरलैपिंग कॉर्नर है। इसको अच्छे से देखें, ये हमारा यानी कि जो एक के ऊपर एक रखा जाता है वो वाला कॉर्नर है। तो थर्ड क्वेश्चन है हमारा, what is the name of operation. ये आप पिक्चर देख रहे हैं, इसमें एक एक्शन हो रहा है, एक मोशन हो रहा है, तो आपको बताना है कि ये क्या हो रहा है, इस, ये जो प्रोसेस हो रहा है ये क्या है। इसके ऑप्शंस है पाइपिंग, फेसिंग, बाइंडिंग, बैंडिंग। तो आपको इन ऑप्शंस में से बताना है ये पाइपिंग हो रही है, फेसिंग हो रही है, बाइंडिंग है या बैंडिंग है। So your time starts now. Your time is up. देखते हैं इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। बाइंडिंग, ये हमारी बाइंडिंग हो रही है, यानी कि ये हमारा फैब्रिक है और इसके ऊपर एक्स्ट्रा फैब्रिक की मदद से इसको बाइंड किया जा रहा है ताकि इसकी एजेस जो हैं वो फिनिश हो जाएं। सो नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, what is the name of neck shape. ये आपको एक नेक डिज़ाइन दे दिया गया है, आपको इसको बताना है कि ये कौन सा शेप है, कौन सा डिज़ाइन है। ऑप्शंस है elliptical neck, scoop neck, boat neck, asymmetrical neck. Asymmetrical neck यानी कि जिसमें कोई शेप नहीं होती। बॉट नेक, आपको बॉट नेक इसका हिंदी में कोई नेम नहीं होता। स्कूप नेक, इलिप्टिकल नेक। तो ये आपके कुछ फोर टाइप के नेक इसमें ऑप्शंस दिए गए हैं, तो आपको बताना है इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। So your time starts now. Your time is up. देखते हैं इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। असिमेट्रिकल नेक, यानी कि ये कोई आप जब अपनी तरफ से कोई भी नेक की शेप देते हैं, कोई भी डिज़ाइन देते हैं, तो वो हमारा असिमेट्रिकल नेक कहलाता है, यानी कि कोई भी आप शेप दे सकते हैं। सो फिफ्थ क्वेश्चन आता है हमारा, what is the name of neck design. ये नेक डिज़ाइन आपको दे दिया गया है, आपको बताना है कि इस नेक डिज़ाइन का नेम क्या है। ऑप्शंस हैं stepped neck, key hole neck, scoop neck, round neck. तो इन फोर में से आपको बताना है कि इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। पिक्चर्स अच्छे से देख लें, समझ लें, उसके बाद ही आंसर दें। So your time starts now. Your time is up. Exact answer is key hole neck. इसमें आप देख सकते हैं इसमें नीचे की तरफ की बना हुआ है, यानी कि होल होता है, और ऊपर की तरफ से हमारा नेक होता है, तो ये हमारा की होल नेक कहलाता है। की होल यानी कि चाबी की तरह आपने कभी देखा हो जो आपका जहाँ पर चाबी आप लगाते हो लॉक में, तो उसका होल किस टाइप के होता है, तो उस प्रकार से जो शेप आती है वो हमारा की होल नेक डिज़ाइन कहलाता है। तो ये थे हमारे फाइव क्वेश्चंस जिसमें हमने पिक्चर्स की मदद से समझा कि कौन से क्वेश्चन पिक्चर में क्या बोला गया है और उसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। अब जो क्वेश्चंस होंगे स्टार्ट वो विदाउट पिक्चर्स स्टार्ट होंगे। So your sixth question is which placket the buttons are invisible. आपको बताना है उस प्लैकेट का नाम जिसमें बटन्स इनविजिबल रहते हैं। ऑप्शंस हैं faced placket, concealed placket, continuous placket, two piece placket. मैंने आपको सभी प्रकार के प्लैकेट बताए हुए हैं, पढ़ाए हुए हैं, तो आप समझिए कि कौन सा प्लैकेट है जिसमें इनविजिबल बटन्स होते हैं, मतलब बटन नहीं दिखाई देते उस प्लैकेट में। So your time starts now.
Time is up. Its exact answer is concealed placket. Concealed placket होता है जिसमें हमारे बटन्स जो हैं वो हाइड होते हैं, यानी कि उसमें ऊपर की तरफ नहीं दिखाई देते। हम उसमें टिच बटन जैसी चीज़ लगाते हैं अंदर, या हुक होते हैं वो लगाते हैं, राइट। सेवेंथ क्वेश्चन है हमारा, what is the name of lip piece closing the pocket mouth? यानी कि जो पॉकेट का माउथ होता है लिप पीस की तरह बंद किया जाता है, उस पॉकेट का नेम क्या होता है? ऑप्शंस हैं pocket, pocket flap, pocket hem, pocket welt. ये आपके कुछ पॉकेट्स के नेम हैं। मैंने आप लोगों को पॉकेट्स भी पढ़ाई हैं, टाइप्स ऑफ पॉकेट, जिसमें मैंने आपको कई प्रकार की पॉकेट बताई थी, patch pocket, welt pocket, side pocket, slit pocket, slash pocket, ये कुछ प्रकार की पॉकेट्स मैंने आप लोगों को बताई थी। तो उन्हीं में से ही इन पॉकेट में से, उन पॉकेट से रिलेटेड ही ये आपका क्वेश्चन है। तो इसमें आपको बताना है कि जो लिप की तरह बंद होता है, माउथ को क्लोज कर लेता है, उस पॉकेट का नाम क्या होता है। ऑप्शंस हैं pocket, pocket flap, pocket hem, pocket welt. So आपको एक मिनट मिलेगा सोचने के लिए, आंसर समझने के लिए। Your time starts now. Time is up. देखते हैं इसका एग्जैक्ट आंसर है पॉकेट वेल्ट। जो हमारी वेल्ट पॉकेट होती है वो लिप की तरह क्लोज की जाती है, लिप की तरह बंद रहती है। उसका जो माउथ होता है, जो पॉकेट का माउथ होता है, उसको बंद करके रखता है। देन नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन आता है हमारा, what is the angle from warp और वेफ्ट इज ट्रू बायस। आपको बताना है उस एंगल का नंबर, आपको वो एंगल बताना है जब वार्प और वेफ्ट एक ट्रू बायस पे होते हैं, यानी कि एक आडे पे होते हैं, तो वो आपको एंगल बताना है। पिछली वीडियो में मैंने बताया भी था, एक रिलेटेड क्वेश्चन आया था पिछली वीडियो में, वो दूसरे तरीके से था क्वेश्चन, लेकिन सेम ही क्वेश्चन था जो पूछा गया था। तो your time starts now.
Time is up. इसका देखते हैं एग्जैक्ट आंसर क्या है। 45 डिग्री एंगल। मैंने बताया भी था और जब मैं पढ़ा रही थी तब भी, और इससे पहले जो मैंने पा, एक पार्ट बनाया है क्वेश्चन सीरीज़ का, उसमें भी मैंने समझाया था कि जो 45 डिग्री का एंगल होता है वो हमारा बायस एंगल होता है, यानी कि जब हमारा आडापन आता है, यानी कि कपड़े का जो आडापन होता है जिसमें सबसे ज़्यादा स्ट्रेचेबिलिटी होती है कपड़े में, वो हमारा 45 डिग्री का एंगल होता है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा question number 9, which garment the slank pocket is used. हमारे कौन से गारमेंट में स्लैंक पॉकेट यूज़ की जाती है? ऑप्शंस हैं ट्राउज़र, शर्ट, वेस्ट कोट और टी शर्ट। इनमें से बताना है आपको इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। Your time starts now. Time is up. देखते हैं इसका एग्जैक्ट आंसर है ट्राउज़र। जो ट्राउज़र होते हैं उसमें जो पॉकेट्स होती हैं वो स्लैंक पॉकेट होती हैं, राइट। अगर आपको स्लैंक पॉकेट के बारे में जानना है तो मैंने पॉकेट से रिलेटेड वीडियोस बनाई हुई हैं जिसमें मैंने टाइप्स ऑफ पॉकेट के बारे में एक्सप्लेन किया है, आप उसमें जाके देख सकते हैं कि ये स्लैंक पॉकेट कौन सी होती है। देन लास्ट क्वेश्चन है आपका tenth question, which has more drapability to finish neckline. आपको बताना है कि जब आप, अ, necklines को फिनिश करते हैं तो ड्रेपेबिलिटी सबसे ज़्यादा किस चीज़ में होती है। वही घुमा के फिर थर्ड क्वेश्चन आपका ये आया है, सेम चीज़। ऑप्शंस हैं warp stripe, weft stripe, bias stripe, non woven. So your time starts now.
टाइम इज़ अप। देखते हैं इसका एग्जैक्ट आंसर। बायस स्ट्राइप, यानी कि जो बायस होती है उसकी मदद से हम अपने necklines को फिनिश करते हैं। आप हमेशा आधा कपड़ा काटते हैं, पट्टियाँ काटते हैं ताकि उसमें पाइपिंग कर सकें, उसकी फिनिश कर सकें जो आपके necklines होती है। तो वो किसकी मदद से करते हैं हम? बायस स्ट्राइप की वजह से। आप इसको बायस टेप भी बोल सकते हैं, बायस स्ट्राइप भी बोल सकते हैं। तो आपके ये टेन क्वेश्चंस यहीं फिनिश होते हैं। और इससे रिलेटेड अगर आपको जानना है कि जो मैंने ये क्वेश्चंस के डिस्कशन किए हैं आज हम लोगों ने, कि इनको डीपली जाना जानना चाहते हैं, तो मैंने इससे रिलेटेड सभी कंटेंट से रिलेटेड वीडियोस बनाई हुई हैं, आप उसमें जाके देख सकते हैं।
सो आई होप कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई है, लेकिन फिर भी आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो मेरी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, आप वहाँ पर जाके मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है जिसमें जाके आप देखेंगे कि वहाँ पर मेरी इंस्टा आईडी का लिंक मैंने शेयर किया हुआ है।
अदरवाइज़।
अदरवाइज़ मैं वीडियो में भी साथ के साथ शेयर करती हूँ अपनी आईडी का नेम, जिस ना ए नाम नेम से मेरी आईडी होती है। आप वहाँ से भी नेम लेके आप एंटर करेंगे तब भी मेरी आईडी खुल जाएगी। अदरवाइज़ नीचे लिंक तो होता ही है, उस पर एकदम क्लिक करेंगे तो आईडी मेरी खुल जाएगी। आप वहाँ पर जाकर मुझसे कोई भी क्वेश्चन या किसी भी तरह की आपको क्वेरी है वीडियो से रिलेटेड या उस कंटेंट से रिलेटेड, आप मुझसे ईजिली पूछ सकते हैं। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे और समझ में आए, और जो भी क्वेरी हो वो आप मुझसे ईजिली पूछ सकते हैं। सो थैंक यू. आप मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल को। Bye bye.